साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। तो चलिए आज की ये साखी सुनते हैं। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। प्राचीन काल में एक बहुत ही दयालु और पराक्रमी राजा था। एक बार वो राजा अपने तीन प्रश्नों के उत्तर खोज रहा था। राजा के मन में आया कि यदि वो इन तीन प्रश्नों के उत्तर ढूंढ लेगा तो उसे जिंदगी में कुछ और जानने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। राजा के तीन प्रश्न थे कि किसी भी काम को करने का सबसे सही समय कौन सा है। दूसरा प्रश्न, किन व्यक्तियों के साथ कार्य करना सर्वोचित है। तीसरा प्रश्न कि वो कौन सा काम है जो हर समय किया जाना चाहिए। उस राजा ने अपने राज्य में ये घोषणा करवा दी कि जो भी व्यक्ति इन तीन प्रश्नों के सही उत्तर देगा उसे बहुत बड़ा पुरस्कार दिया जाएगा। ये घोषणा सुनकर बहुत से लोग राजमहल गए और सभी ने राजा को अलग-अलग उत्तर दिए। साध संगत जी, राजा का पहला प्रश्न था, किसी भी काम को करने का सबसे उपयुक्त समय कौन सा है। इस प्रश्न के उत्तर में एक व्यक्ति ने कहा कि राजा को एक समय तालिका बनाना चाहिए और उसमें हर काम के लिए एक निश्चित समय निर्धारित कर देना चाहिए, तभी हर काम अपने सही समय पर हो पाएगा। दूसरे व्यक्ति ने राजा से कहा कि सभी कार्यों को करने का अग्रिम निर्णय कर लेना उचित नहीं होगा और राजा को चाहिए कि वो मन विलास के सभी कार्यों को तिलांजलि देकर हर कार्य को व्यवस्थित रूप से करने की ओर अपना पूरा ध्यान लगाए। किसी और ने कहा कि राजा के लिए ये असंभव है कि राजा अपने हर कार्य को दूरदर्शिता पूर्वक कर सके, इसीलिए राजा को विद्वानों की एक समिति का निर्माण करना चाहिए जो हर विषय को परखने के बाद राजा को ये बताए कि राजा को कब क्या करना है। किसी और ने ये कहा कि कुछ मामलों में तो तत्काल निर्णय लेने पड़ते हैं और परामर्श के लिए समय भी नहीं होता, लेकिन ज्योतिषियों और भविष्यवक्ताओं की मदद से राजा यदि चाहे तो राजा किसी भी घटना का पूर्वानुमान लगा सकता है। राजा का दूसरा प्रश्न था, किन व्यक्तियों के साथ कार्य करना सर्वोचित है। इस दूसरे प्रश्न के उत्तर के लिए भी कोई सहमति नहीं बनी। एक व्यक्ति ने कहा कि राजा को प्रशासकों में अपना पूरा विश्वास रखना चाहिए। दूसरे ने राजा से पुरोहितों और सन्यासियों में आस्था रखने के लिए कहा। किसी और ने कहा कि चिकित्सकों पर ही सदैव भरोसा रखना चाहिए, तो किसी ने योद्धाओं पर विश्वास करने के लिए कहा। राजा का तीसरा प्रश्न था, वो कौन सा कार्य है जो हर समय किया जाना चाहिए। इस तीसरे प्रश्न के जवाब में भी राजा को कई जवाब मिले।
किसी ने कह दिया कि विज्ञान का अध्ययन सबसे ज़रूरी है, तो किसी ने धर्म ग्रंथों को सर्वश्रेष्ठ बताया। किसी और ने कहा कि सैनिक कौशल में निपुणता होना ही सबसे ज़रूरी है। राजा को इन सभी जवाबों में से कोई ठीक नहीं लगा, इसीलिए किसी को कोई पुरस्कार नहीं दिया गया। कुछ दिनों तक सोच विचार करने के बाद राजा ने एक महात्मा के दर्शन का निश्चय किया। वो महात्मा एक पर्वत के ऊपर बनी हुई कुटिया में रहते थे और सभी उन महात्मा को परम ज्ञानी मानते थे। राजा को ये पता चला कि वो महात्मा पर्वत से नीचे कभी नहीं आते और वो राजसी लोगों से भी नहीं मिलते। इसीलिए राजा ने एक साधारण से किसान का वेश धारण किया और अपने सैनिकों को कह दिया कि वो पर्वत की तलहटी पर उनके लौटने का इंतजार करें। फिर राजा महात्मा की कुटिया की ओर चल दिया। महात्मा की कुटिया तक पहुंचने पर राजा ने देखा कि वो महात्मा जी अपनी कुटिया के सामने बने छोटे से बगीचे में फावड़े से खुदाई कर रहे थे। राजा ने महात्मा को प्रणाम किया। महात्मा ने राजा को देखकर सिर हिलाया और खुदाई करते रहे। साध संगत जी, बगीचे में काम करना महात्मा जी के लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो महात्मा जी वृद्ध थे। हांफते हुए वो जमीन पर फावड़ा चला रहे थे। राजा महात्मा तक पहुंचा और बोला, मैं आपसे अपने तीन प्रश्नों का जवाब चाहता हूँ। पहला, किसी भी कार्य को करने का सबसे अच्छा समय क्या है? दूसरा, किन व्यक्तियों के साथ कार्य करना सर्वोचित है? तीसरा, वो कौन सा कार्य है जो हर समय किया जाना चाहिए? महात्मा ने राजा की बात ध्यान से सुनी और राजा के कंधे को थपथपाया और खुदाई करते रहे। राजा ने महात्मा से कहा, आप थक गए होंगे, लाइए मैं आपकी मदद कर दूं। महात्मा ने धन्यवाद देकर राजा को फावड़ा दे दिया और एक पेड़ के नीचे वो महात्मा जी सुस्ताने के लिए बैठ गए। दो क्यारियां खोदने के बाद राजा महात्मा की ओर मुड़ा और राजा से फिर अपने प्रश्नों का उत्तर जानना चाहा। महात्मा ने राजा के प्रश्नों का जवाब नहीं दिया और उठते हुए कहा, अब तुम थोड़ी देर आराम करो, मैं बगीचे में काम करूंगा। लेकिन राजा ने खुदाई जारी रखी। एक घंटा बीत गया, फिर दो घंटे बीत गए। ऐसे ही शाम हो गई। राजा ने फावड़ा रख दिया और महात्मा से कहा, मैं आपसे यहाँ तीन प्रश्नों के उत्तर जानने आया था, पर आपने मुझे कुछ नहीं बताया। कृपया आप मेरी मदद करें ताकि समय से मैं अपने घर जा सकूं। महात्मा ने राजा से कहा, क्या तुम्हें किसी के दौड़ने की आवाज़ सुनाई दे रही है? राजा ने आवाज़ की दिशा में सर घुमाया। दोनों ने पेड़ों के झुरमुट से एक आदमी को उनकी ओर भागते हुए आते देखा। वो व्यक्ति अपने पेट में लगे घाव को अपने हाथ से दबाए हुए था। घाव से बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। वो व्यक्ति उन दोनों के पास आकर धरती पर गिर गया और अचेत हो गया। राजा और महात्मा दोनों ने देखा कि उस व्यक्ति के पेट में किसी शस्त्र से गहरा वार किया गया था। राजा ने तुरंत घाव को साफ किया और अपने वस्त्र को फाड़कर उसके घाव पर बांधा ताकि उसका खून बहना बंद हो जाए। कपड़े का वो टुकड़ा जल्दी ही खून से भर गया तो राजा ने उसके ऊपर दूसरा कपड़ा बांधा। ऐसा राजा ने तब तक किया जब तक खून बहना बंद नहीं हुआ। कुछ समय के बाद घायल व्यक्ति को होश आया और उसने पानी मांगा। राजा कुटिया तक दौड़ कर गया और उसके लिए पानी लाया। सूर्यास्त हो गया था और वातावरण में ठंडक आने लगी। राजा और महात्मा ने घायल व्यक्ति को उठाया और कुटिया के अंदर बिस्तर पर लिटा दिया। वो व्यक्ति आंखें बंद करके चुपचाप लेटा रहा। राजा भी पहाड़ चढ़ने और बगीचे में काम करने की वजह से थका हुआ था। राजा कुटिया के द्वार पर बैठ गया और राजा को नींद आ गई। सुबह जब राजा की आंख खुली तब सूर्योदय हो गया था और पर्वत पर दिव्य आलोक फैला था। एक पल को तो राजा भूल ही गया कि वो कहाँ है और वो यहाँ क्यों आया है। राजा ने कुटिया के भीतर बिस्तर पर दृष्टि डाली। घायल व्यक्ति अपने चारों ओर हैरानी से देख रहा था। जब उसने राजा को देखा तो बहुत ही धीरे से कहा, मुझे माफ कर दीजिए। राजा ने उसको पूछा, लेकिन तुमने ऐसा क्या किया है और तुम मुझसे माफी क्यों मांग रहे हो? घायल व्यक्ति ने कहा, आप मुझे नहीं जानते पर मैं आपको जानता हूँ। मैंने आपका वध करने की प्रतिज्ञा ली थी, क्योंकि पिछले युद्ध में आपने मेरे राज्य पर हमला करके मेरे बंधु बांधवों को मार डाला था और मेरी संपत्ति हथियाई थी। जब मुझे पता चला कि आप इस पर्वत पर महात्मा जी से मिलने के लिए अकेले आ रहे हैं तो मैंने आपको मारने की योजना बनाई और मैं छिपकर आपके लौटने का इंतज़ार कर रहा था, पर आपके सेवक ने मुझे देख लिया और वो मुझे पहचान गया। उसने मुझ पर प्रहार किया। मैं अपने बचाव के लिए भागता हुआ यहाँ आ गया और आपके सामने गिर गया। मैं आपकी हत्या को उद्यत था, पर आपने मेरे जीवन की रक्षा की। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा कि आपके उपकार का मोल मैं कैसे चुकाऊंगा। मैं जीवन भर आपकी सेवा करूंगा और मेरी संतानें भी सदैव आपके कुल की सेवा करेंगी। कृपया मुझे माफ़ करें। राजा ये जानकर बहुत खुश हुआ कि किस प्रकार उसके शत्रु का मन बदल गया। राजा ने न केवल उसे माफ़ किया बल्कि उसकी संपत्ति लौटाने का वचन भी दिया। उसकी चिकित्सा के लिए राजा ने अपने एक सेवक के द्वारा अपने निजी चिकित्सक को बुलवा लिया। सेवक को निर्देश देने के बाद राजा महात्मा के पास अपने प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए दोबारा आया। राजा ने देखा कि महात्मा जी पिछले दिन खोदी गई क्यारियों में बीज बो रहे थे। महात्मा ने उठकर राजा से कहा, आपके प्रश्नों का उत्तर तो मैं पहले ही दे चुका हूँ। राजा ने हैरान होकर कहा, वो कैसे?
महात्मा जी ने राजा को समझाना शुरू किया कि यदि कल आप मेरी वृद्धावस्था का ध्यान करके बगीचे में काम करने में मेरी मदद ना करते तो आप वापसी में घात लगाकर बैठे हुए शत्रु का शिकार बन जाते। तब आपको खेद होता कि आपको मेरे समीप अधिक समय व्यतीत करना चाहिए था। अतः आपका कल बगीचे में कार्य करने का समय ही सबसे उपयुक्त समय था। उस समय आप जिस सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यक्ति से मिले वो मैं ही था, और उस समय आपका सबसे ज़रूरी काम मेरी मदद करना था। बाद में जब घायल व्यक्ति यहाँ चला आया तब उस समय वो सबसे महत्वपूर्ण समय था जब आपने उसके घाव को बली भांति बांधा। यदि आप ऐसा ना करते तो खून बहने की वजह से उसकी मौत हो जाती, तब आपके और उसके मध्य मेल मिलाप नहीं हो पाता। इसीलिए उस क्षण वो व्यक्ति सर्वाधिक महत्वपूर्ण था और उसकी सेवा करना सबसे ज़रूरी काम था। याद रहे, केवल एक ही समय सर्वाधिक महत्वपूर्ण है और वो समय यही है, इस पल में है, इसी क्षण की सत्ता है, इसी का प्रभुत्व है। सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति वही है जो आपके नज़दीक है, जो आपके समक्ष है, क्योंकि हम नहीं जानते कि अगले पल हम किसी दूसरे व्यक्ति से व्यवहार करने के लिए जीवित भी रहेंगे या नहीं। और सबसे ज़रूरी काम ये है कि आपके समीप, आपके समक्ष उपस्थित व्यक्ति के जीवन को सुख और शांति पूर्ण करने के प्रयास किए जाएं, क्योंकि यही तो हमारे मानव जीवन का उद्देश्य है। अब राजा महात्मा जी के द्वारा दिए गए उत्तरों से संतुष्ट था और राजा अपने प्रश्नों का उत्तर पाकर खुशी खुशी अपने महल लौट आए। साध संगत जी, आज की ये साखी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.